CRICKETbetting में इन्वॉल्व हो, हर दिन जुआ खेल रहे हो, बहुत लॉस है। एक मैच में तीन चार टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, पैसा डबल ट्रिपल करने की सोच रहे हो एंड बहुत नुकसान है, कर्जा है भाई, जहर खाने के पैसा नहीं है। तो वीडियो पूरा देख लेना, मज़ा आएगा, सुधर जाओगे लाइफ में। अगर खेल भी रहे हो तो आपका point of interest and point of investment change हो जाएगा। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का, व्यास भाई आप सबके सामने आया हूँ एक बेहतरीन वीडियो लेके। चलिए शुरू करते हैं। ये है आम ज़िंदगी, शेयर मार्केट वाली ज़िंदगी, और ये है मेंटल ज़िंदगी, बेटिंग की ज़िंदगी। आप देख सकते हो एक गेम में ही आप भी इतना ज़्यादा प्रॉफिट बना लेता है, इतना बना लेता है कि बस पूछो ही मत। एंड वही शेयर मार्केट वाले बस इतना यहाँ पे, यहाँ पे एंट्री करो, यहाँ पे लॉस कट करो, यहाँ पे बुक सेट करो, क्या छूते आप आए। चलो ठीक से बताते चीज़ें क्या होती है। तो चलिए मैं क्या बोलता हूँ, इसको यूज़ करते हैं अपन। चलो जुगाड़ लगाने का, कर ले जुगाड़ कर ले। तो <clears throat> चलो सबसे पहला कॉन्सेप्ट आप सबके सामने एंट्री, इसको बोलते हैं entry, E for entry, L for loss cut and B for books set रे भाई, बुक सेट बोल रहा मैंने, बुक सेट। तो E L B, okay, E L B बोलते हैं इसको, ओके, ई एल बी बोलते हैं। तब ई एल बी का क्या यूज़ है आपको बताता हूँ। <clears throat> हमेशा याद रखना, मैक्स टू मैक्स चूतिया लोग क्या बोलते हैं, पार्ट वाइज एंट्री करो। अरे पार्ट वाइज एंट्री करना मतलब ये थोड़ी ना सेक्स है जो आपको करना पड़ रहा है कि भाई पहले फोर प्ले करो उसके बाद में सीरियस करो। छोड़ो यार, गंदी बातें नहीं करते। तो <laughs> मैं आपको बताओ, आप मुझे बताओ पार्ट वाइज एंट्री करना मतलब क्या है? अरे तुम कैसे पार्ट वाइज एंट्री कर सकते हो? बंदों को बताओ तो सही, कितना लिमिट, इतना लिमिट इस मैच में इन्वेस्ट करना है, one point five limit, one point five limit invest करना है, ऐसा बोलो पहले कि पहले एक लिमिट इन्वेस्ट करो, उसके बाद में थोड़ा करो, उसके बाद में थोड़ा करो, ऐसा तो बोलो। ये बवासीर लगा के रखा कि पार्ट वाइज करो। और फिर क्या बोलते हैं, दस पैसे से। <clears throat> फिर क्या बोलते हैं, दस पैसे से, क्या दस पैसे से अपनी टीम नॉन फेवरेट आई, बर्ड का रेट आया, अपने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। अरे भाई ऐसा थोड़ी ना होता, उसको क्या पता है कि उसको दस पैसे पे एंट्री करनी है। तूने बोला था कि उसको नहीं बोला ना, तो फिर वो कोई मगजमारी करेगा, दस पैसे पे खाने की एंट्री क्यों करेगा? एंड तो बोल देगा चैनल के अंदर मैंने तो यहाँ पे बोल दिया कि प्रॉफिट बुक करो बोल के, इसके अंदर किसी का लॉस नहीं होना चाहिए। <laughs> अरे भाई क्या मजाक कर रहे हो क्या? ये है telegram के सबसे फ्रॉडेस्ट टिप्पर, जो भी ऐसा बोल देना कि भाई आपने खुद कर लिया होगा, तो इनका चैनल छोड़ दो भाई, इनका चैनल छोड़ दो, सबसे बेस्ट।
क्योंकि ये आपको चूते बना रहे हैं। एंड ऐसे लोग मेरे पास आते हैं, मेरे telegram channel पे आते जिसका लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। मेरे को आके बोलते हैं कि भाई मैं इसमें इतना कमा रहा हूँ, ऐसा वैसा कमा रहा हूँ। एक भाई मेरे पास आता है, वो क्या बोलता है, भाई मैं इतना इतना डेली कमा लेता हूँ। नेक्स्ट दिन आता है, भाई कल का जितना कमाया ना पूरा का पूरा लॉस। अभी एक मिनट दिखाता हूँ मैं आपको, दिखाता हूँ, रुको। तो ये भाई देखो, ये ही मेरे पास भाई हैं, आए थे, मैं हमारे पुराने भाई है, ओके, मैं इनको बहुत टाइम से जानता हूँ, ओके। तो ये बोलते हैं कि भाई मैंने आठ सौ रुपये का प्रॉफिट बुक किया। इसने इन्होंने क्या किया, ये बात समझ लो कि बहुत मतलब अलग टाइप से खेलते हैं ये बंदा। तो मैं आपको बताता हूँ, इन ये बुक किया है, अभी इन्होंने ढाई सौ रुपये का प्रॉफिट बुक किया है। तो इनको लगता है ये शेयर मार्केट में, जैसे उनको लगता है कि शेयर मार्केट में कि भाई यहाँ पे हर दिन ढाई सौ करेंगे, कभी पाँच सौ करेंगे, कभी आठ सौ करेंगे एक मैच में, गलत है। अभी इनका नेक्स्ट मैसेज देखना आपको मैं क्या आया था। तो यहाँ पे आप देखना, उन्होंने मुझे कहा कि भाई चेस होता है क्या ऐसा वैसा ऐसा, मैंने लॉस कट किया तो उनकी एंट्री लेट हुई, ओके। उन्होंने कहा कि बैलेंस ख़त्म भाई, हर एक चीज़ ख़त्म, मैच ओवर। तो इन्होंने जितना कमाया था पूरा का पूरा एक ही मैच में गवा दिया। ऐसा क्यों होता है? बंदा बहुत सही है, खेलता बहुत मस्त है, लेकिन गलती क्या करता है आप सभी को बताता हूँ। तो ये जो बंदा है ना, ये गलती क्या करता है आप सबको बताता हूँ। ये क्या करता है, एक मैच में इसको किसने, मतलब एक टिप्पर है ना telegram की जो चूते हैं ना, वो क्या बोलते हैं, सत्तर पैसे पे खाओ और बाद में पार्ट वाइज एंट्री करो। मतलब इनके बाप की शादी है, पार्ट वाइज खाने में कुछ पहले गुलाब जामुन खाओ, पहले ये खाओ, पहले वो खाओ, मतलब इनके बाप की शादी ना थोड़ा थोड़ा खाने का, बवासीर करके हो जाएगा। बाद में अगर थोड़ा थोड़ा खाओगे थोड़ी थोड़ी देर के बाद में तो क्या होगा आपको पता है। एक बार खाओ, अच्छे से खाओ, वही करना है आपको। सत्तर पैसे पे खाते, तीस पैसे पे खाते हैं, ओके। सत्तर पैसे पे क्या करते हैं, सत्तर पैसे से फिर सत्तर पैसे आने के बाद में लॉस कट करते हैं, ओके। <laughs> सुनो ना, सुनो सुनो पूरा, फिर लॉस कट करते, फिर क्या करते, अगर टीम नॉन फेवरेट आई ना तो अच्छा है, बूम बूम करते, अगर नहीं आई ना तो ये क्या करते, नो लॉस नो प्रॉफिट में बैठते हैं, okay, no loss no profit रहता है इनका इस मैच के अंदर। लेकिन सेम मैच कलर चेंज करते, थोड़ा रेड कलर करते ना, इनका लॉस रेड कलर में दिखाते, सत्तर पैसे पे खाया, तीस पैसे पे खाया, मैच डेड, दो लिमिट लेके आते, दो लिमिट माइनस होके आते। जब जीतते तब एक लिमिट जीतते, जब हारते दो लिमिट हार के आते। ये करते ये करते क्यों? क्योंकि ये टिप्पर बताते इनको पार्ट वाइज एंट्री करना है, पार्ट वाइज। अरे तुम चूतिया हो क्या, part wise part wise part wise कुछ नहीं होता है। पार्ट वाइज क्यों होता है? देखो पार्ट वाइज के बारे में देखो पार्ट वाइज के बारे में बात बताता हूँ मैं आपको, पार्ट वाइज क्यों बोलते, पार्ट वाइज समझो पहली बात। आपको सिंपल सी बात है, पार्ट वाइज का इम्पोर्टेंस क्या है आपको समझाता हूँ मैं सीधा का सीधा। पार्ट वाइज मतलब क्या है कि पूरा बोल दो पंटर को कि तुम तुमरी तुमरी गांड मार के ले लो, समझ में आ रहा है? इतना गुस्सा आ रहा है मुझे, तुम अपनी गांड मार के ले लो भैया, तुमको जैसा खेलना है वैसा खेलो, हम कुछ भी हो जाए, नो लॉस नो प्रॉफिट, या फिर प्रॉफिट कर ही लिया होगा, क्योंकि खुद से खेलना है तो भाई खुद से खेलना है तो चैनल क्यों डाल रहे हो, चैनल में ज्ञान क्यों चल रहे हो फिर? क्योंकि मैं, मुझे किसी से ऑब्जेक्शन नहीं है, ओके, मुझे किसी से ऑब्जेक्शन नहीं है, मुझे किसी टिप्पर से ऑब्जेक्शन नहीं है, लेकिन ये जो गंद फैलाई ना इन्होंने, उससे मुझे ऑब्जेक्शन है। इन उनके वजह से बंदे फिर मेरे पास आते हैं, फिर मुझे बोलते हैं कि भाई हमने ऐसा किया, ऐसा नुकसान करके बैठे गए, फिर दिमाग में फ्रस्ट्रेशन आता है। इतना अच्छा मैचेस करवाने के बावजूद ये बंदे ओवरऑल हम प्रॉफिट में रहते हैं, लेकिन ये बंदे स्पेशली लॉस में रहते हैं। तो ये अपने दिमाग में से गंद निकाल लो पार्ट वाइज एंट्री की। तो मैंने सब कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया आपके। अभी वीडियो चालू होते एग्जैक्ट। सबसे पहली बात, एक फॉर्मूला लेना है आपको, वन मैच, ठीक है सुनना, एक एक पेन लो, कॉपी लो, इसको लिख लो ठीक से। One match, one match, one limit investment, okay, one match one limit investment equals to one limit profit or loss. Concept आप सबके सामने है मेरे भाई, ये है, ये फॉर्मूला है बेटिंग का, ये फॉर्मूला है तगड़ा प्रॉफिट बनाने का, बस यही फॉर्मूला है। एक मैच में एक लिमिट इन्वेस्ट करना है, एक लिमिट प्रॉफिट या फिर एक लिमिट लॉस बुक करना है। तो यही चीज़ है, ऐसा ही करना है आपको। एंड जो भी करना है, ये सबसे पहला रूल, ये फॉर्मूला आपको लर्न हो गया, सभी लोग दोहराओ एंड समझो ठीक से। अभी आपको क्या करना है फिर से बताता हूँ। देखो सत्तर पैसे पे एंट्री हुई, इससे पहले एक चीज़ को क्लियर करता हूँ मैं, यहाँ जो भी चीज़ बोल रहा हूँ वो खाने के एंट्री के रिलेटेड, ओके, तो खाने के एंट्री के रिलेटेड है, कोई भी चीज़ लगाने के बारे में नहीं है, फिर से बता रहा हूँ, क्लियर कर रहा हूँ, ओके। तो हर एक चीज़ देखो, खाने के तीन भाव मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला जो भाव है सिक्सटी फाइव पैसा, सेकेंड है फिफ्टी पैसा एंड थर्ड है थर्टी एट पैसा।
ये तीन भाव है, ओके, ये तीन भाव है जहाँ पे आपको एंट्री करनी है हमेशा। सिक्सटी फाइव पैसे पे करनी है, फिफ्टी पैसे पे करनी है, थर्टी एट पैसे पे करनी है। मैं क्या बोल रहा हूँ ठीक से सुनो, ओके। आपको ये भाव है एंट्री के, one two three. Match start होने से पहले या फिर रनिंग मैच में आपको देखना है, खुद आपको देखना है कि भाई ये मैच सिक्सटी फाइव पैसे वाला होगा, फिफ्टी पैसे वाला होगा या फिर थर्टी एट पैसे वाला होगा। आपको डिसाइड करना है, आपको एज्यूम करना है, आपको देखना है मैच के अंदर कि भाई सिस्टम क्या है, यहाँ से नीचे आ सकता है, नहीं आ सकता है। तो अपने दिमाग में वो सेट करना है। आप इतने कैपेबल हो भाई, आप कैपेबल हो। मैं जो भी बातें कर रहा हूँ खुद से खेलने की बातें कर रहा हूँ। अगर आपको खुद से खेलना नहीं आता तो मेरा TeleGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन मैं आपको बोलता हूँ कि आप में क्षमता है, वो आप उतने इंटेलिजेंट हो कि आपको समझ में आए कि भी मैच के अंदर ये कितने रेट का मैच बनेगा, कितने से उठना चाहिए, मेरी एंट्री कहाँ पे होनी चाहिए। तो आपको तय करना है। आपको लग रहा है कि भाई ये मैच जल्दी से उठ जाएगा, मतलब सत्तर पैसे के अराउंड उड़ेगा, तो आपको सिक्सटी फाइव पैसे पे एंट्री करनी है। एंड वही टीम पे एंट्री करनी है जहाँ पे जो टीम आपको लगती है, अपोजिट टीम पे एंट्री करके खा के फ़ायदा नहीं है, लेकिन आपको लगता है कि ट्रेड हो सकता है तो आप कर सकते हो। सिंपल सी बात है, सिक्सटी फाइव पैसे पे एंट्री करने आपको लगता है कि सिक्सटी फाइव पैसे का मैच बनेगा, ओके। फिर आपको क्या करना है, आपको लग रहा है कि भाई फिफ्टी पैसे का मैच है तो आप फिफ्टी पैसे पे एंट्री करना है। जैसे कि विकेट आ गया एंड आपको लग रहा है कि मैच यहाँ से उड़ेगा फिफ्टी पैसे से, तो यहाँ पे एंट्री करो। आपको लग रहा है कि भाई थर्टी एट पैसे का मैच है तो आप यहाँ पे एंट्री करो। तो सिंपल सी बात है, आपको तय करना पड़ेगा कि आपको किस रेट पे एंट्री करनी है मैच के अंदर। आपको पहले दिमाग में सोच के, समझ के एंड सब कुछ स्टडी करके करना पड़ेगा। बेटिंग इतना सिंपल नहीं है, अगर लॉस नहीं करना है तो पढ़ना पड़ेगा। तो आपको देखो सिक्सटी फाइव पैसे पे आपने वन पॉइंट सेवन लिमिट इन्वेस्ट की, फिफ्टी पैसे पे दो लिमिट, थर्टी एट पे टू पॉइंट फाइव, ये कर लिया, ओके। ऐसा होता है एंट्री। सबसे बेस्ट एंट्री जो रहती है वो नीचे की रहती है थर्टी एट पैसे पे। इससे नीचे भी एंट्री होती है बीस पैसे, दस पैसे, लेकिन वो मैचेस बहुत रेयरली उड़ते हैं क्रिकेट के अंदर। तो सबसे बेस्ट एंट्री है थर्टी एट, उस थर्टी एट वाली, उसके बेस्ट, उसके बेस्ट सिक्सटी फाइव। लेकिन देखो बेस्ट क्या एंट्री होती है उस मैच, वो कौन से टाइप का मैच है, अगर वो आपको पकड़ लिया आपने तो वो एंट्री आपके लिए बेस्ट होती है। जब भी एंट्री करो, समझो सिक्सटी फाइव पैसे पे एंट्री की आपने तो आईडी को क्लोज़ कर लेना है, मैच देखते रहो, क्रिक एक्सचेंज का जो ऐप आता है वहाँ पे देखते रहो भाव कितना हो रहा है, कम ज़्यादा कम ज़्यादा जो भी हो रहा है। तो जैसे आपको लग रहा है कि भाई अभी थोड़ा डर लग रहा है आपको, तो क्या करना है, आपकी टीम अगर आ गई आ रही है, इस एंट्री के बारे में बात करो, आपकी टीम सेवेंटी पैसा फेवरेट आ गई है, तो इस टाइम पे आप क्या कर सकते हो, अपना लॉस कट करके अपनी टीम पे एक लिमिट रख सकते हो। अगर वहाँ से आपकी टीम जीती वेल एंड गुड, नहीं जीती तो नो लॉस नो प्रॉफिट। समझ में आया कॉन्सेप्ट? यही फॉर्मूला मैं आपको पहले बताया था, थोड़ा पीछे जाके देख सकते हो। One match one limit investment, one limit profit और वन लिमिट लॉस, ये है कॉन्सेप्ट क्लियर। आपने एक टीम पे प्रॉफिट रखा है, एक टीम पे नो लॉस नो प्रॉफिट रखा है। अगर आपकी टीम जीती प्रॉफिट, नहीं जीती नो लॉस नो प्रॉफिट। पचास पैसे पे, पचास पैसे पे एंट्री की आपने, आपको लग रहा है कि भाई यहाँ पे कुछ हो सकता है, तो आप क्या कर सकते हो, सेवेंटी पैसे पे, सिक्सटी फाइव पैसे पे आपने लॉस कट कर दिया एंड आपके अपनी टीम, टीम के ऊपर वन पॉइंट फोर लिमिट है एंड अपोजिट टीम पे नो लॉस नो प्रॉफिट है। वहाँ से आपकी टीम अगर नीचे आती है तीस पैसा और फोर्टी पैसा, तो आप बोथ साइड कर सकते हो। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। या फिर आप क्या कर सकते हो, पचास पैसे पे one both side one one limit कर सकते हो। वो आपके दिमाग के ऊपर है, आपकी स्ट्रैटेजी के ऊपर है। थर्टी एट पैसे की बात की जाए तो यहाँ पे बहुत गोल्डन चांस मिलता है। अगर बहुत का रेट भी मिलता है तो आपका आराम से लॉस कट होता है। अस्सी पैसा मिलता है तो बहुत साइड बुक सेट भी हो सकती है, तो डिपेंड करता है। ओके, तो ये सब चीज़ें हैं, मैं आपको समझाया कि आपको एक मैच के अंदर जितना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो ना, तो लॉस कट करके चाहे बोथ साइड बुक बनाने की ज़रूरत नहीं है मेरे पास, बोथ साइड बुक बना के अपना पैसे को आधा करने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि क्या होता है, इससे क्या होता है, अगर आप सेवेंटी फाइव पर सेवेंटी फाइव परसेंट बुक बना रहे हो ना, तो जिस मैच में आप हारोगे आप वहाँ पे डेढ़ लिमिट के आसपास हारोगे, मतलब डबल हारोगे, एंड ये चीज़ पक्की है। तो ये मैं सभी लोगों को यही कर रहा हूँ कि जो भी टिप पर्सन है उनको सुनो मत, उनकी टिप को आप खेल ही नहीं सकते उनके टिप के ऊपर। जो बंदा बोलता है कि भाई सिक्सटी फाइव पैसा इतना पैसा है, आप इतनी इन्वेस्ट करो, जब भी मैं बोलूँगा आपको, जब भी मेरे चैनल में एंट्री आएंगी वो आएगी सिक्सटी फाइव पैसे पे आएगी, फिफ्टी पैसे पे आएगी या थर्टी एट पैसे पे आएगी। ओके, मेरे चैनल में यही होगा। तो मेरे चैनल के लोगों को बाद में मुझे मत बोलना कि भाई आपने बताया नहीं। ओके, तो ये बात क्लियर है आप सभी के लिए। उसके बाद में लॉस कट बुक सेट कब करना है बताया मैंने। लॉस कट हमेशा तब करना है, दो कंडीशन है आपके टीम के ऊपर लॉस कट कब करना है, ऐसे अमाउंट पे करना है जब आपकी टीम के ऊपर वन लिमिट प्रॉफिट या फिर वन लिमिट के अबो प्रॉफिट हो। ओके, एक लिमिट से ज़्यादा आपकी टीम के ऊपर मिल रहा है तब, या फिर एक लिमिट मिल रही है तब। उसके पहले लॉस कट नहीं करना है, अगर जाएगा तो पूरा जान दो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता।
ओके, समझ में आया? तो इतना ही कहना है मुझे। एंड बुक सेट कब करना है, तो बुक सेट आपके हिसाब से कर सकते हो। बुक सेट पार्ट वाइज कर सकते हो आप। जैसे कि बुक सेट आपको करना है तो पार्ट वाइज कर सकते हो। आपको लग रहा है पे बोथ साइड करना है तो प्रॉफिट बुक करना वो सब क्या आपके हाथ में ना। मैं यहाँ पे ये नहीं बोल सकता कि आपको इतना प्रॉफिट, वो आप खुद से कर सकते हो। प्रॉफिट के बारे में चिंता नहीं है, चिंता बस एंट्री के बारे में है। बंदा क्या करता है, एक एडिशनल कॉन्सेप्ट है वो बताता हूँ एंड उसके बाद में वीडियो ख़त्म करते हैं। ये कॉन्सेप्ट मुझे जो बहुत पसंद आता है वो है, देखो आपने एंट्री किया, लॉस कट किया, बुक सेट किया, सब हो गया। अभी आपने अब प्रॉफिट में, ओके, अभी आपको दो चीज़ें करनी है। एक चीज़ क्या करनी है, देखो एक चीज़ हमेशा याद रखना, अभी आपको एक चीज़ कैसे करनी है, जैसे कि मैच के अंदर आपने एक ये सब चीज़ें कर ली, उसके बाद में आपको एडिशनल चीज़ें पंद्रह पैसे का रेट मिलता है या फिर बीस पैसे का, तो ये रेट पे आपको क्या करना है, आप मतलब बोथ साइड प्लस हो तो पंद्रह बीस पैसे कोई टीम फेवरेट है, नॉन नॉन फेवरेट है समझो, तो उसको खाओ, ओके, खाओ उसको पचास परसेंट से, जैसे आपका मतलब दस परसेंट प्रॉफिट जाएगा, लेकिन सामने वाली टीम पे आपको पचास परसेंट प्रॉफिट एक्स्ट्रा मिलेगा। ओके, जब आपको सामने वाली टीम पे पचास पैसे एक्स्ट्रा प्रॉफिट मिलेगा, इससे फ़ायदा क्या रहेगा, अगर वहाँ से मैच उठता है तो आप बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट निकाल के जा सकते हो। तो ये एक एडिशनल पॉइंट है, हर मैच में इन्वेस्ट करना। ये आपका पाँच परसेंट दस परसेंट आपको कभी दो सौ परसेंट पाँच सौ परसेंट का रिटर्न्स देगी ना, आपको समझ में नहीं आएगा। तो भाइयों ये चीज़ करना बहुत ज़रूरी है मेरे तरफ से, इस पॉइंट को हंड्रेड स्टार्स। ओके, अभी बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के बारे में, वो है अपना ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वो है टाई। टाई देखो मैच टाई होते हैं तो इसलिए आपको एक स्पेशल आईडी रखनी है। मैं आपको बता बताया है मैंने, यहाँ पे नहीं बताऊंगा, तो telegram पे आके पूछ सकते हो कि कौन सी आईडी है, जहाँ पे टाई भी आते हैं, हर एक गेम आते हैं। बस इतना ही कहूँगा कि टाई भी कभी आप प्लस करते रहो थोड़े अमाउंट से। तो अपना हमेशा ये मत सोचो कि एक मैच में आपको कितना ज़्यादा कमाना है, ये मत सोचो। एक मैच में आपको श्योर प्रॉफिट निकालना है, ये सोचना है, बस इतना ही कहूँगा। बाकी सभी लोगों के लिए एक लास्ट एडवाइस कि भाई मैंने, मैं किसी को हेट नहीं कर रहा हूँ या फिर मैं किसी को रोस्ट नहीं कर रहा हूँ, कुछ नहीं कर रहा हूँ। मैं जो भी बता रहा हूँ आप सबके हित में बता रहा हूँ कि आपको खेलना कैसे। फार्मूला वापस से रिवाइज करते हैं, one match one limit investment, one limit profit या फिर वन लिमिट लॉस। ये चीज़ मैंने आप सभी को सामने बताई है, तो आप जाके यही करना है। पार्ट वाइज एंट्री नहीं करने कभी भी, वन टाइम एंट्री करनी है। ओके, बाकी की चीज़ें आपको पता है, लॉस प्रॉफिट एंड हर एक नो लॉस नो प्रॉफिट आपको भी पता है, तो हर एक चीज़ पता है। अगर आपको और ऐसे वीडियो चाहिए तो बताओ मुझे, एंड uh, मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। चलो ज्वाइन करो, मज़े करो। वीडियो बहुत लंबी हो गई है, ये सेकेंड वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो तब तक के लिए ख्याल रखना अपने परिवार का, एंड होपफुली आपका आगे का सफ़र अच्छा हो।